Hello students, my name is Surbhi Tiwari, welcome to Step Up Academy. आज का ये जो वीडियो है इसमें हम 10th क्लास के एग्जाम की प्रिपरेशन करेंगे इस वीडियो से। तो कैसे करेंगे? इस वीडियो में हम करेंगे तैयारी the human eye and the colourful world chapter की थ्रू mind map. इस mind map से हम समझेंगे कि इस पूरे चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? तो चलिए इसकी शुरुआत करें। I hope आपने ये जो चैप्टर है इसे ऑलरेडी पढ़ा हुआ है बहुत अच्छे तरीके से। अगर नहीं भी पढ़ा है तो टेंशन लेने की बात नहीं है। आज का ये जो वीडियो है इसमें हम ये सारी चीज़ें कवर कर लेंगे। क्लियर है? तो देखिए, सबसे पहले तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि आपके चैप्टर का नाम क्या है। क्लियर है? तो जैसे ही आप इसका नाम देखते हैं तो आपको सबसे पहले क्या नज़र आ रहा है यहाँ पर, ठीक है? सबसे पहले जो चैप्टर का नाम है वो है the human eye and the colourful world. Clear है? तो the human eye and the colourful world में हमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी थी। क्लियर है? तो सबसे पहले तो यहाँ पर ये जो आपको आई, Human Eye स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये हमें पढ़ना है। क्लियर है? तो चलिए इस स्ट्रक्चर को थोड़ा सा हम समझ लेते हैं। क्लियर है? जैसे ही चैप्टर शुरू करोगे सबसे पहले ना आपको ये जो डायग्राम है आई का ये दिखाई देगा। क्लियर है? अब इस आई डायग्राम को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सबसे पहले तो इसको ड्रॉ कैसे किया जाए, तो मैंने आपको एक, अ, डायग्राम वाली प्रैक्टिस का एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें समझ में आया होगा आपको कि आप इसे कैसे ड्रॉ करें। तो देखिए इसको ड्रॉ करना ना थोड़ा काफ़ी आसान है। कैसे कर सकते हो, आपको बस एक इस तरह से फिश बनानी है। ठीक है, एक सेकेंड, चलिए तो इसको हम देखते हैं, है ना। ऐसे आपको एक फिश बनानी है। ये आपने फिश बनाई, ठीक है। अब मैं इसको थोड़ा सा अलग आपको बना करके दिखाती हूँ। ऐसा फिश बनाइए, है ना, फिश का सामने से मुंह ऐसा होता है। फिर उसके बाद आपको बस ये दो चीज़ें यहाँ से निकालनी है और ये आपको बना देना है लेंस। आगे वाला पोर्शन थोड़ा सा आप उठा दीजिए, क्लियर है। और उसके उठाने के बाद आप इसे इस तरह से, इस तरह से बना दीजिए, क्लियर है। अब अंदर की क्या-क्या चीज़ें हैं ये चलिए हम आपको समझा देते हैं। तो सबसे पहले Human Eye में क्या होता है, जैसे आप अपनी आंखें देखते हो तो ये आपकी आईलिड होती हैं। आईलिड के बाद ये जो व्हाइट वाला पोर्शन है ये कहलाता है स्केलरा। स्केलरा के बाद होता है कॉर्निया। अब ये कॉर्निया क्या है, तो कॉर्निया ना एक्चुअल में एक तरीके की झिल्ली होती है, ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है जिसके अंदर क्या प्रेजेंट होती है, लेंस प्रेजेंट होता है। और नहीं, उसके अंदर मतलब ऊपरी ऊपरी तौर पर देखा जाए तो सबसे पहले कॉर्निया के अंदर आपको प्यूपिल मिलेगा, प्यूपिल के साथ आपको आयरिस मिलेगा। क्लियर है? अब ये जो आयरिस है इसका काम क्या होता है, अब आयरिस क्या है, तो ये जिससे, जिसकी मदद से आप किसी की भी आंखों का कलर आइडेंटिफिकेशन करते हो, है ना, कि इसकी कत्थई आंखें हैं, ब्राउन आइज है, किसी की ब्लू आइज है, तो वो जो पोर्शन है वो क्या कहलाता है, आयरिस कहलाता है। और उसके बीच में एक जो पोर्शन होता है ब्लैक होल टाइप जो दिखता है, जिसको कि ब्लैक होता है सभी की आंखों में, वो होता है प्यूपिल। क्लियर है? अब ये ब्लैक क्यों होता है, क्योंकि जितनी भी लाइट एंटर करती है वो प्यूपिल के थ्रू ही हमारी आंखों में एंटर करती है। अब हमने चैप्टर्स में पढ़ा हुआ है कि लाइट के रिफ्लेक्शन से, रिफ्रैक्शन से हमें सारी चीज़ें दिखाई देती हैं रिफ्लेक्शन से।
तो ये जो लाइट है वो हमारी आंखों के लेंस में कैसे एंटर करती है? थ्रू प्यूपिल करती है। अब प्यूपिल के अंदर से जो भी लाइट आती है वो कहाँ जाती है? आपके इस लेंस पर जाती है। ये लेंस बेसिकली कॉन्वेक्स लेंस होता है। अब बाहर, बाहरी दुनिया में तो हमारे पास बहुत सारे लेंसेज होते हैं जिनकी अलग-अलग फोकल लेंथ होती है, जिनकी मदद से हम या तो दूर का पास का देख सकते हैं। तो हमने दो तीन तरीके के लेंसेज देखे, लेकिन यहाँ पे जो कॉन्वेक्स लेंस है बेसिकली ये हमारा ऑटोमेटिकली फोकल लेंथ को चेंज कर लेता है। कैसे चेंज करता है? तो सीलियरी मसल्स की मदद से। जब सीलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, ठीक है, तो फोकल लेंथ कैसी होती है? कम हो जाती है। जब ये आ, आपकी आ, क्या करती हैं, खिंचती हैं, ठीक है, तो कॉन्ट्रैक्शन और इसके दूर जाने से, ठीक है, क्या होती है सिलियरी मसल्स? या तो इस तरह से होती हैं या इस तरह से दूर जाती हैं, ठीक है। तो जब दूर जाती है तो लेंस पतला हो जाता है और जब पास आती है तो लेंस मोटा हो जाता है, जिससे फोकल लेंथ जो है वो एडजस्ट हो जाती है। क्लियर है? अब ये फोकल लेंथ का एडजस्टमेंट कैसे होता है? तो जितना दूर का हमें देखना है या हमें पास का देखना है, उसके अकॉर्डिंग सीलियरी मसल्स जो है या आपकी थोड़ी सी लूज होती है या टाइट हो जाती है, जिससे हमें दूर का और पास का दिखाई देता है। अब जो भी लाइट रे आती है वो कॉन्वेक्स लेंस पर आई। ये लेंस क्या करता है, इन सारी लाइट रेस को कहाँ पर भेजता है? रेटिना पर। रेटिना पर इमेज क्रिएट होती है और वो रेटिना पर इमेज कैसी क्रिएट होती है? वो उल्टी क्रिएट होती है, इन्वर्टेड क्रिएट होती है, ठीक है। ये पोर्शन क्या कहलाता है बच्चों? तो ये जो पोर्शन है जो अंदर की तरफ आपको दिख रहा है ये न्यूट्री रेटिना है, जिस पर इमेज का फॉर्मेशन होता है। और ये जो इमेज है ये उल्टी बनती है तो हमें सीधी कैसे दिखाई देती है? तो यहाँ से रेटिना क्या करता है, इस इमेज के इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस क्रिएट करेगा। ये इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस ऑप्टिकल नर्व जो है ये आपके ब्रेन तक पहुंचाती है और इमेज को सीधा कर देती है, ठीक है। तो मेन मेन फंक्शंस तो हमने देख लिए, क्योंकि हम बायो तो पढ़ना नहीं है, हमें Physics पढ़ना है, तो हमें लेंस से काम है। क्लियर है? तो अब याद रखिएगा कि जब लेंस आपका मोटा रहता है, ठीक है, तो इसकी पावर क्या होती है, ज़्यादा होती है, ठीक है, मोटे लेंस की। क्लियर है? मतलब फोकल लेंथ क्या कैसे निकालोगे, पावर क्या होती है, वन अपॉन एफ होती है। तो जितनी कम फोकल लेंथ उतनी ज़्यादा पावर होगी, है ना। तो यहाँ पर मोटा लेंस है, मतलब कि फोकल लेंथ क्या होती है, कम होती है, ठीक है। फोकल लेंथ कैसी होती है, कम। पतले लेंस के केस में फोकल लेंथ कैसी होगी बच्चों, ज़्यादा होगी। तो पतले लोगों की पावर कैसी होती है, थोड़ी कम होती है, इसलिए पतला लेंस जब हो जाता है तो पावर कैसी हो जाएगी, पावर आपकी कम हो जाएगी, क्योंकि इस केस में आपकी जो फोकल लेंथ है वो बढ़ जाती है। तो इस तरह से आप याद रख सकते हो, ठीक है। तो भाई लेंस जो है वो बढ़ना या घटना तो आपके सिलियरी मसल्स के हाथ में है। अब ये जो लाइट रे है वो आपके आंखों में कैसे एंटर करती है, तो आपकी आंखें हैं तो जो ब्लैक होल है प्यूपिल, उसके थ्रू लाइट रेज जो है वो एंटर करती है। बहुत ज़्यादा लाइट हो जाती है तो क्या होता है, आप देखते हो कि प्यूपिल का साइज़ कम या ज़्यादा हो गया है। तो प्यूपिल का साइज़ कम और ज़्यादा कौन करता है, आयरिस, ठीक है। तो आयरिस बेसिकली क्या करता है, प्यूपिल के साइज़ को मेंटेन करता है, ताकि अगर बहुत एक्सट्रीम ज़्यादा से ज़्यादा अगर रोशनी आ रही है तो उससे आपकी आँखों को प्रोटेक्ट कर सके, क्योंकि अगर ज़्यादा आँखों में रोशनी एकदम से आ जाएगी तो हमारी आँखें जो है वो डैमेज भी हो सकती हैं। ठीक है, अब बाकी ये जो मेन फंक्शंस थे उनके बारे में तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन और भी चीज़ें हैं जो आई के बारे में होती हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर देख रहा है, ठीक है, यहाँ होता है आपका विट्रियस ह्यूमर, ठीक है, और यहाँ पर अंदर की तरफ होता है एक्वेस ह्यूमर, जो कि इंटीरियर चैम्बर में प्रेजेंट होता है। अब एक्वेस ह्यूमर का क्या काम होता है, बेसिकली ये लिक्विड होता है जो कि आपकी आंखों को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। विट्रियस ह्यूमर का काम क्या होता है, ये भी एक तरीके का प्रोटेक्शन, प्रोटेक्टिंग लिक्विड ही है, बट ये बेसिकली एक मीडियम का काम करता है, क्योंकि लाइट रे जो आ रही है तो उसे एक मीडियम चाहिए है, तो वो किस मीडियम के थ्रू जाती है, तो विट्रियस ह्यूमर वो मीडियम का काम करेगा। क्लियर है? बाकी जो मेन मेन पॉइंट्स थे वो तो हमने बता दिया है। आप चाहते हो तो एंटीरियर चैम्बर या पोस्टीरियर चैम्बर इनके बारे में बता सकते हो, बट इंपॉर्टेंट क्या क्या है मैं आपको एक बार मार्क कर देती हूँ, तो वो वो चीज़ें आपको लिखना है। तो कॉर्निया, लेंस, प्यूपिल, आयरिस, ठीक है, विट्रियस ह्यूमर एंड मैक्यूला बताना चाहते हैं तो बता सकते हैं, retina, sclera and optic nerve. Clear है? सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे Physics के हिसाब से ये सारी चीज़ें हैं जिनको हम बता देते हैं, है ना। आपको अगर पूछा जाए कि व्हाट हमारे आंखों की नेचुरल स्क्रीन कौन है, तो रेटिना इसका आंसर आपको लिख देना है, ठीक है। हमारी आंखों में लेंस कौन सा होता है, तो कॉन्वेक्स लेंस जो है ये इसका आंसर है। आंखों के लेंस का साइज कौन एडजस्ट करता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बता रही हूँ अब मैं, क्या क्या पूछे जा सकते हैं। तो आपकी जो सीलियरी मसल्स हैं, यहाँ पर लिखा नहीं है, ये जो आपकी सीलियरी मसल्स हैं ये बेसिकली क्या करती हैं, आपकी आंखों में कॉन्वेक्स लेंस के साइज को, उसकी फोकल लेंथ को एडजस्ट करने का काम करती हैं, ठीक है। और क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्यूपिल के साइज को कौन एडजस्ट करता है, तो ये प्यूपिल के साइज को एडजस्ट करने का काम किसका होता है, ये जो प्यूपिल है इसके साइज का एडजस्ट करने का काम आयरिस करता है। क्लियर है? प्यूपिल का रंग ब्लैक ही क्यों होता है, क्योंकि एक तरीके से ब्लैक होल के समान है, लाइट एनर्जी इसके अंदर एंटर करती है बट बाहर नहीं आती है, इसलिए जो ब्लैक होल है वो ब्लैक होता है। क्लियर है? तो Human Eye से रिलेटेड ये सारे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। फिर क्या पूछा जा सकता है, तो देखिए अगर Human Eye chapter है, ठीक है, एक सेकेंड मैं ज़रा इसे मूव कर दूं। तो अगर Human Eye आपने पढ़ा है, अब Human Eye में हमने ये तो देख लिया कि हमें किस किस टाइप का आ, हमारी आंखों में कौन कौन से पार्ट्स हैं, क्लियर है। लेकिन इसके बाद Human Eye से रिलेटेड नेक्स्ट चीज़ क्या पूछी जाएगी बच्चों, ये पूछी जाएगी कि Human Eye में डिफेक्ट्स क्या क्या हैं। अब अचानक से हम डिफेक्ट्स के बारे में क्यों पढ़ने लगे हैं, क्योंकि हम यहाँ पर बेसिकली ये पढ़ रहे हैं कि किस टाइप का लेंस हम यूज़ करें, है ना, क्योंकि लेंसेज हम किस में पढ़ते हैं, Physics के चैप्टर में पढ़ते हैं। तो जब किसी की आंखों में डिफेक्ट होता है, जैसे उसे पास का या दूर का नहीं दिखाई देता है, तो वो क्या यूज़ करते हैं, लेंसेज यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हमें वही पढ़ना है कि कौन सा लेंस किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। तो बेसिकली सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए बच्चों कि हमारी जो आईज़ हैं, है ना, उनमें किस किस तरीके के डिफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। तो किस किस तरीके के डिफेक्ट्स होते हैं, सबसे पहले हमें एक सेकेंड, ये चीज़ डिस्कस करनी है। तो देखिए डिफेक्ट्स तीन तरीके के होते हैं। पहला होता है मायोपिया, ठीक है, जिसे हम नियर साइटेडनेस कहते हैं। फिर होता है आपका हाइपरमेट्रोपिया, जिसे आप फार, फार साइटेडनेस भी कह सकते हो, और फिर होता है प्रेसबायोपिया। डिफेक्ट्स ऑफ आई की बात कर रहे हैं बच्चों, इस पर थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करिएगा अभी, ठीक है। तो कितने तरीके के डिफेक्ट्स हमने आपको बताए, मैं इसको मार्क कर देती हूँ। तो जो डिफेक्ट्स मैंने आपको बताए हैं उनके नाम आप बच्चों याद रखिए, कौन कौन सा है। तो सबसे पहला होता है आपका मायोपिया, ठीक है, फिर है हाइपरमेट्रोपिया और प्रेसबायोपिया। अब मायोपिया का मतलब क्या होता है? मायोपिया है नियर साइटेडनेस, मतलब किसी की आंखें पास का तो अच्छा देख लेती हैं। नियर साइटेडनेस का मतलब क्या है कि उसकी जो आंखों की साइटेडनेस है, जो आंखों का देखने की क्षमता है, वो पास तक के लिए अच्छी है, बट दूर का उसको दिखाई नहीं देता है। मतलब दूर से आने वाली चीज़ें, दूर की चीज़ें दिखाने देखने में थोड़ा सा धुंधलापन अगर नजर आए तो उस व्यक्ति को किसकी प्रॉब्लम है आई में, कौन सा डिफेक्ट है विजन में उसके, मायोपिया है। नेक्स्ट होता है हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया का मतलब क्या होता है? फार साइटेडनेस हो जिसकी, दूर का तो दिखाई दे जाता है पर पास का दिखाई ना दे, तो उस व्यक्ति को क्या है, हाइपरमेट्रोपिया है। अब नेक्स्ट होता है प्रेसबायोपिया। तो प्रेसबायोपिया का क्या मतलब होता है? ये ओल्ड एज में ज़्यादा होता है, जितने आपके बुजुर्ग लोग हैं उन्हें ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, क्योंकि धीरे धीरे हमारा जो लेंस है उसका फोकल लेंथ का एडजस्टमेंट प्रॉपर नहीं हो पाता है, तो इस वजह से प्रेसबायोपिया की प्रॉब्लम होती है। इसमें व्यक्ति को पास का दूर का दोनों ही धुंधला दिखाई देता है। अब अगर किसी व्यक्ति को मायोपिया है तो इसका करेक्शन कैसे किया जाए? अगर किसी व्यक्ति को मायोपिया है तो इसके करेक्शन के लिए उसे किसका उपयोग करना चाहिए, किस टाइप के लेंस का उपयोग करना चाहिए? तो मायोपिया के केस में हम किसका यूज़ करते हैं करेक्शन के लिए? तो करेक्शन इसके कैसा होगा, आप कैसा लेंस यूज़ करें, कौन सा यूज़ करें, तो यहाँ पर आपको कॉनकेव लेंस यूज़ करना होगा। क्लियर है? अगर किसी व्यक्ति को हाइपरमेट्रोपिया है, मतलब कि उसको पास का दिखाई नहीं दे रहा है, तो वो क्या करेक्शन करे इसके लिए, किस चीज़ का यूज़ करे, कौन से लेंस का यूज़ करे, तो इसके लिए वो कॉन्वेक्स लेंस का यूज़ कर सकता है। क्लियर है? नेक्स्ट इज अगर प्रेसबायोपिया है तो इस केस में आपको बाईफोकल लेंस का यूज़ करना पड़ेगा। बाईफोकल लेंस क्या होते हैं, जिसमें दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, कॉन्वेक्स लेंस का भी और कॉन्केव लेंस का भी। क्लियर है? अब Human Eye में आपने दो चीज़ें समझ ली, एक तो Human Eye का स्ट्रक्चर आपको पढ़ना था, फिर डिफेक्ट्स ऑफ आई, तो मैंने आपको इन शॉर्ट बता दिया है। अब इसके बाद ना आपको फिर से dispersion of light, scattering of light, इन सब के बारे में पढ़ना होता है। तो सबसे पहले बच्चों ये समझते हैं कि डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होती है। अब आपने देखा होगा कि कभी-कभी आप सीडी, जो आपके सीडी प्लेयर की सीडीज़ होती हैं, आजकल तो वैसे ज़्यादा बच्चों के हाथ में नहीं दिखती है, ठीक है, लेकिन वो जो सीडीज़ होती है आपने देखा होगा कि उसमें ना आपको कलर्स दिखते हैं, ऐसे अगर आप उसे ऐसे ऐसे उठा करके देखेंगे तो कलर्स दिखाई देते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स। तो ये कलर्स क्यों दिखाई देते हैं? तो बेसिकली आपकी जो लाइट है ना वो अपने जितने भी कलर्स से वो मिलकर के बनी है उसमें स्प्लिट हो जाती है। बेसिकली कलर्स जो है, वाइट लाइट जो है वो सेवन कलर्स से मिलकर के हो, बनी होती है। विबग्योर से हम इसे याद रखते थे, जैसे वी से वायलेट, आई से इंडिगो, ठीक है, बी से ब्लू, ओ से ऑरेंज, ग्रीन, येलो, रेड, और इन सारे कलर्स से मिलकर के ये आपकी पूरी लाइट जो है बनी होती है। अब क्या होता है कि किसी किसी मीडियम में टकराने से, मतलब लाइट जब अपने मीडियम को चेंज करती है तो उस दौरान क्या होता है कि इसके जो कलर्स होते हैं लाइट के, है ना, हर लाइट के कलर्स में, जैसे अगर मैं वायलेट की बात करूँ या फिर मैं इंडिगो की बात करूँ, तो इनका जो कलर का वेवलेंथ होता है वो रेड के कंपैरिजन में काफ़ी कम होता है। क्योंकि आप देखिए कि जितने भी सिग्नल्स होते हैं वो सब रेड कलर के होते हैं। रेड क्यों होते हैं? क्योंकि वो दूर से दिखाई दे जाते हैं। दूर से क्यों दिख जाते हैं? क्योंकि उनकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है, है ना। जितने लाइट कलर्स हैं, जैसे येलो है या फिर ब्लू है, ब्लू के जितने भी शेड्स होते हैं वो थोड़े से कैसे होते हैं, कम दिखाई देने वाले। क्यों कम दिखाई देते हैं? क्योंकि उनकी वेवलेंथ बहुत कम होती है। तो क्या होता है कि जब लाइट आपके एक मीडियम से, मीडियम तो मतलब समझते हैं ना, मीडियम का मतलब जैसे एयर, वाटर, ये सब मीडियम है, या आपके ग्लास का स्लैब है या फिर वाटर, इन सबको हम मीडियम कह सकते हो। सीडी का भी जो ऊपर का, क्योंकि स्मूथ सरफेस है तो वो भी एक तरीके का मीडियम है। तो जब लाइट एक मीडियम से, एयर से दूसरे मीडियम में एंटर करती है तो क्या होता है कि जिस लाइट, लाइट का क्या होता है, बेंडिंग हो जाती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने से, ठीक है। तो बेंडिंग का मतलब क्या होता है कि वो अपने पाथ से, मतलब कि एक लाइट अगर मान लीजिए कि इस डायरेक्शन में आ रही है, है ना, उसको जाना कैसे चाहिए था, उसे जाना चाहिए था सीधा सीधा, है ना। अगर लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर करती है, मान लीजिए कि ये है आपका एयर, है ना, और ये दूसरा मीडियम क्या है, प्रिज्म। तो जब एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो उसको जाना ऐसे चाहिए था, लेकिन वो जाती कैसे, बाहर इस तरह से बैंड हो जाती है, अपने रास्ते से भटक जाती है। क्लियर है? और भटकने के बाद ये जो लाइट है अगर किसी मीडियम में जाए और अपने सात कलर्स में डिवाइड हो जाए तो इसको ही क्या कहते हैं हम, इसे कहते हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट। क्या कहते हैं हम इसे, डिस्पर्जन ऑफ लाइट। एक लाइट का अपने सात कलर में डिवाइड हो जाना। और डिवाइड क्यों हो जाते हैं? क्योंकि इसके कलर्स में सबकी वेवलेंथ अलग अलग है। जिसकी जितनी कम वेवलेंथ होती है वो उतना ज़्यादा डेविएट हो जाता है, मतलब उतना ज़्यादा अपने रास्ते से भटकता है। देखो इस डायग्राम में सबसे पहले आपको आ, क्या दिख रहा है, वायलेट कलर दिख रहा है, फिर इंडिगो कलर दिख रहा है, फिर ब्लू कलर दिख रहा है। तो ये ऐसे सेवन कलर्स में कोई, क्योंकि वायलेट ज़्यादा क्या होगा, बैंड हो जाएगा, उससे कम कौन होगा, आपका ब्लू कलर होगा, उससे कम कौन होगा, ग्रीन होगा, उससे कम येलो, उससे कम, और सबसे कम डेविएट जो है वो आपका रेड कलर होता है, क्योंकि उसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा है। ठीक है, तो इसी वाइट लाइट का अपने सेवन कलर्स में टूटना डिस्पर्जन ऑफ लाइट कहलाता है। चलिए अब हमने डिस्पर्जन ऑफ लाइट समझ लिया, लेकिन प्रिज्म एक ऐसी चीज़ है कि उसमें ना आपको बहुत क्लियरली ये जो डिस्पर्जन है वो दिख जाता है, आपको सीरीज में दिखता है, या फिर ये जो डिस्पर्जन और स्कैटरिंग ऑफ लाइट, स्कैटर होने का मतलब भी क्या होता है, लाइट का आप उसके किसी भी एक कलर का फैलना या उसके सारे कलर्स का फैल जाना स्कैटरिंग ऑफ लाइट कहलाता है। अब डिस्पर्जन ऑफ लाइट का आपने एग्जाम्पल कहाँ देखा होगा, रेनबो भी जो होता है वो डिस्पर्जन ऑफ लाइट की वजह से होता है। ठीक है, तो चलिए इसको डिस्पर्जन ऑफ लाइट तो हम समझ गए, बाकी की चीज़ों के थ्रू हम इसका पूरा और डिटेल समझते हैं। क्लियर है? तो भाई चैप्टर में अब डिस्पर्जन ऑफ लाइट जैसे ही आपने बच्चों पढ़ा होगा, तो इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पर हम आ जाते हैं। ठीक है, पहले हम आ, क्या पढ़ लें, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के बारे में और स्कैटरिंग ऑफ लाइट के बारे में। अब पहले हम स्कैटरिंग ऑफ लाइट को देख लेते हैं। तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट का मतलब क्या होता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट के एग्जांपल्स क्या है? ब्लू कलर स्काई, ये जो आपका स्काई ब्लू कलर का दिखता है वो जस्ट बिकॉज किसकी वजह से दिखता है? स्कैटरिंग ऑफ लाइट। और ब्लू ही क्यों दिखता है? अगेन वेवलेंथ का केस आ जाएगा, जिसकी सबसे ज़्यादा कम वेवलेंथ होती है वो ज़्यादा फैल जाता है। ठीक है, दिन के टाइम में आपको आज स्काई ब्लू क्यों दिखता है? क्योंकि उस टाइम पे तो सारे कलर्स हैं, है ना, सारे लाइट क्या है बिल्कुल परफेक्ट आ रही है, जहाँ से आनी चाहिए वहाँ से परफेक्ट लाइट आ रही है, मतलब पूरे सेवन कलर्स आ रहे हैं। लेकिन दिखाई सिर्फ ब्लू क्यों दिख रहा है? क्योंकि ब्लू जो है वो ज़्यादा फैल जाएगा। क्यों फैल जाएगा? क्योंकि उसकी वेवलेंथ कम होती है। साथ ही साथ रेडिशनेस, ठीक है, of sunset and sunrise, sun at sunrise and sunset. अब आप इसका एग्जाम्पल और क्या हो सकता है स्कैटरिंग ऑफ लाइट का? आप देखते हो कि सनराइज के टाइम पर और सनसेट के टाइम पर क्या होता है कि जो आपका स्काई है वो लाल नजर आता है, आपको लाल ही लाल नजर आता है ना। अब इसमें क्या होता है ना कि सन जो है वो हॉरिजन से दूर चलता है, ठीक है, मतलब लाइट का सोर्स इस टाइम पर दूर चला गया। तो अब दूर चला गया तो सिर्फ और सिर्फ कौन सा कलर दिखेगा आपको? जिसकी वेवलेंथ ज्यादा होगी। पहले वाले केस में क्या था कि सन बिल्कुल यहीं पर है, आपके पास ही एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर के बिल्कुल पास आपको सन ऊपर ही दिखाई दे रहा है, हॉरिजन से ऊपर दिखाई दे रहा है। अब उस केस में सारे कलर्स आ रहे हैं, लेकिन फैलेगा कौन? सबसे कम, बाकी तो सारे बहुत लाइट के साथ मिक्स है, व्हाइट लाइट के साथ में मिक्स्ड है। अब लेकिन दूसरे केस में अगर आप आओ, ठीक है, जहां पर सन जो है, जहां से लाइट आ रही है वो दूर चला गया है, हॉरिजन से नीचे है। अब हॉरिजन से नीचे है तो इसका मतलब क्या होगा कि उसकी लाइट रेस का सिर्फ और सिर्फ कौन सा कलर दिखेगा आपको? सिर्फ और सिर्फ उस केस में आपको जो कलर दिखाई देगा वो कौन सा देगा? रेड कलर देगा, क्योंकि उस टाइम पर वेवलेंथ सबसे ज्यादा रेड की है। ठीक है, अब देखो एक और एग्जाम्पल बताती हूँ। कहीं दूर आग जल रही होती है तो आपको कैसे दिखाई देती है? वो ऑरेंज है ना, बाकी कलर्स दिखाई देते हैं क्या? नहीं दिखाई देते हैं, क्योंकि उस टाइम पर सिर्फ वो कौन सा कलर ज़्यादा बाहर दिखेगा आपको? रेड कलर ज़्यादा दिखाई देगा, मतलब दिखने वाली केस में। वहीं दिन के समय में आप जब आग जलाते हो, ठीक है, तो आपको हल्की हल्की सी बस एक ब्लू सी लाइन दिखाई देगी या बहुत कम दिखाई देगी। वो भी क्यों दिखाई देगी? क्योंकि भाई बाकी कलर्स तो व्हाइट लाइट्स के अंदर ही हैं, वो फैले नहीं, लेकिन कौन फैल गया? सिर्फ ब्लू कलर फैल गया, इसलिए हल्का सा वो दिखाई देता है। क्लियर है? चलिए, तो भाई स्कैटरिंग ऑफ लाइट का मतलब क्या होता है? लाइट का फैल जाना। तो लाइट के फैलने का वजह क्या होती है? वेवलेंथ की वजह से ही होती है। और दूसरी चीज़, वेलोसिटी भी जो है, जिसकी वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है उसकी वेलोसिटी भी ज़्यादा होती है। तो रेड कलर की वेलोसिटी तो बच्चों याद के करने के हिसाब से समझा रही हूँ, याद रखिएगा। ब्लू कलर क्यों दिखता है? क्योंकि भाई इसकी वेवलेंथ कम है, वेलोसिटी कम है, जिस वजह से वो ज़्यादा फैल जाएगा। रेडिशनेस क्यों दिखती है? क्योंकि भाई हॉरिजन के नीचे आपका एक तो पह-, पहली चीज़ जो है सन जो है वो दूर होने लगता है आपके एटमॉस्फेयर से, और जैसे जैसे सन दूर होने लगेगा, ठीक है, तो क्या होगा कि सिर्फ जो ज़्यादा वेवलेंथ की लाइट है बस वही दिखाई देगी और वही आपको फैली हुई भी नजर आएगी, क्योंकि उसकी वेलोसिटी उस टाइम पर सबसे ज़्यादा होती है। क्लियर है? अब इसके बाद हमें पढ़ना है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, ठीक है, थ्रू प्रिज्म। अब ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है इसके बाद, refraction of light through prism. अब रिफ्रैक्शन का मतलब हम पहले चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि जब लाइट रे एक रे मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है तो वो बैंड हो जाती है। तो अब उससे रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि आपको पढ़ने पड़ेंगे कि प्रिज्म भी एक मीडियम है एक तरीके का, और एयर से कोई भी लाइट जब प्रिज्म में जाती है तो उस केस में क्या-क्या होता है। तो आई होप आपको, एक सेकेंड, चले तो फिर यहाँ से हम थोड़ा बहुत बोर्ड में एडजस्टमेंट करना पड़ता है। चले तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें दिख रही है, अगर नहीं भी दिख रही है तो मैं बताती हूँ, है ना। अब देखिए आपको प्रिज्म के डायग्राम में बच्चों क्या-क्या याद रखना है वो चीज़ें मैं आपको अच्छे से समझा देती हूँ, है ना। बहुत ज़्यादा डिटेल में ना जाते हुए आपको ऐसी चीज़ें बताएंगे जो आपको याद रहे, है ना। आपको सबसे पहले तो इस तरह से प्रिज्म को ड्रॉ कर देना है, ठीक है। अब देखिए प्रिज्म में क्या होता है बच्चों, ये एक मीडियम है, ये दूसरा मीडियम एयर है। इंसिडेंट बीम, इंसिडेंट बीम का मतलब क्या है कि एक लाइट रे यहाँ से इस पर पड़ रही थी, ठीक है। अब उसे जाना कैसे चाहिए था, इस तरह से जाना चाहिए था, ठीक है, बट वो जा कैसे रही है, इस तरह से जाती है, ठीक है। अब जब जाएगी और बाहर निकलेगी तो फिर से क्या होगा, मीडियम चेंज हो जाएगा। ये इसका रेयर मीडियम था, ये डेंसर मीडियम, और वापस से रेयर मीडियम की तरफ जाएगी। अब भाई ये किस साइड डेविएट होगी, हमने इसमें प्रिज्म के केस में देखा कि सीधे जा रही है, तो कैसे जा रही है ये, तो जब रेयर से डेंसर मीडियम की तरफ जाती है तो नॉर्मल की तरफ क्या करती है, ये अपने आप को शिफ्ट कर लेती है। तो मान लीजिए कि अगर मैं इस पॉइंट पर नॉर्मल कहाँ ड्रॉ करते हैं, हम पॉइंट के ऊपर नॉर्मल ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट पर अगर मैं नॉर्मल ड्रॉ करूं तो अगर यहाँ से लाइट रे जा रही है और इसके लिए अगर मैं नॉर्मल ड्रॉ करूंगी तो वो कैसा होगा, इस तरह से ये नॉर्मल हम इस पर ड्रॉ कर देंगे, ठीक है। नॉर्मल मतलब 90 डिग्री आपको इस पर ड्रॉ कर देना है। अभी जब नॉर्मल आपने इस पॉइंट पर ड्रॉ किया तो ये नॉर्मल कहाँ है, नीचे है, तो इसका मतलब लाइट रे कहाँ जाएगी, नीचे। अब यहाँ से इस पॉइंट से, है ना, पॉइंट जिस पॉइंट से बाहर जाती है उस पर नॉर्मल ड्रॉ कर दो, ये आपने नॉर्मल ड्रॉ कर दिया। अब आप देखो कि ये नॉर्मल ऊपर है तो लाइट रे कहाँ जा रही है, नीचे। क्यों जा रही है ऐसे, क्योंकि अब ये डेंसर से रेयर मीडियम में जा रही है, और जब भी लाइट रे डेंसर से रेयर मीडियम में जाती है तो नॉर्मल से दूर हट जाती है, तो ये कहाँ जाएगी, नीचे की तरफ जाएगी।
है ना। अब जो लाइट इसमें इंसिडेंट करती है प्रिज्म पर जाकर के उसे इंसिडेंट बीम कहा जाता है या रे भी कह सकते हैं, ठीक है। जो बाहर निकलती है उसे आप इमर्जेंट बीम कहते हो। क्या कहते हो उसे? इमर्जेंट बीम। क्लियर है। अब यहाँ पर जब लाइट रे आ, इसके अंदर एंटर करते हो, जब आपने इस पर नॉर्मल ड्रॉ किया तो इन दोनों के बीच का एंगल क्या कहलाता है? एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है। नॉर्मल से जितने एंगल के साथ ये नॉर्मल के साथ में और ये जो लाइट रे बीम में जाकर के अपने रास्ते से भटक गई है या बैंड हो गई है, उन दोनों के बीच में अगर आप एंगल बनाओगे तो वो क्या है? रिफ्रैक्शन, ठीक है, क्योंकि रिफ्रैक्टेड रे है। क्या है ये रे? रिफ्रैक्टेड रे, मतलब अपने रास्ते से भटकी हुई। तो रिफ्रैक्टेड रे का एंगल कैसे बनेगा? नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे के बीच में, ठीक है। इसके बाद कौन सा एंगल बना देना है? अब आपको इमर्जेंट बीम के साथ में बनाना है। तो आपने नॉर्मल बनाया था तो अंदर आपका क्या होगा? एक और रिफ्रैक्टेड एंगल होगा, क्योंकि दो रिफ्रैक्टेड एंगल मिलेंगे, अलग अलग एंगल से रिफ्रैक्ट हुई है ना, अलग अलग एंगल से वो क्या हुई है? बैंड हुई है। अब इसके बाद यहाँ पर एंगल जो मिलता है वो क्या कहलाता है? एंगल ऑफ इमरजेंस, ठीक है। अब अगर मैं इस लाइट रे को, मतलब जो इमर्जेंट बीम है उसको क्या करूं, पीछे की तरफ एक्सटेंड कर दूं, ठीक है, तो क्या होगा? तो यहाँ पर आपको एक एंगल मिलेगा, ठीक है, एक ट्रायंगल मिलेगा पहली चीज तो। अब यहाँ पर ये जो एंगल बनेगा ये क्या हो जाएगा आपका, ये जो एंगल है, ठीक है, ये किसके आ, कैसे बन, ये जो एंगल है बेसिकली ये क्या कहलाएगा आपका, एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है। कैसे निकला एंगल ऑफ डेविएशन? हमारी ओरिजिनल लाइट रे को ऐसे जाना था, लेकिन वो कैसे बेंड हो गई, नीचे की तरफ बेंड हो गई, जबकि कौन सी बेंड है, बीम है, ये वाली बीम है। तो इन दोनों के बीच का एंगल क्या कहलाएगा, डेविएशन एंगल, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर एक और एंगल बनाए, ठीक है, वो कैसे आपको निकलेगा, तो अगर वो एंगल आपके इक्वल एंड अपोजिट एंगल के साथ में अगर आप बनाओगे तो यहाँ पे जो एंगल है वो किसके बराबर होगा, एंगल ऑफ प्रिज्म होगा, ठीक है। क्या कहलाएगा ये, एंगल ऑफ प्रिज्म। और ये कैसे निकाला आपने, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस को आप ऐड करोगे तो वो किसके बराबर होता है, वो आपके angle of prism plus angle of deviation के बराबर होता है। क्लियर है? तो ये कैसे हमें समझ में आया बच्चों, तो यहाँ पर देखिए डायग्राम बनाने के लिए आपको क्या क्या चीज़ें मेंशन करनी है, ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर मेंशन की हुई हैं, ठीक है, ठीक है। तो भाई refraction of light through prism जब आप करते हो तो आपको क्या क्या मिलता है, angle of emergence and angle of incidence किसके बराबर होता है, angle of prism plus angle of deviation के। ये लाइन आपको लिख देनी है, अगर एग्जाम में आपसे इस तरह से पूछा जाता है तो ये पूरा डायग्राम बनाना है, ठीक है।
इस डायग्राम को बनाने के बाद ये लाइन बच्चों ज़रूर मेंशन कर दीजिए अगर आपके पास बहुत टाइम, टाइम, टाइम कम बचा हुआ है और इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। आपसे एंगल ऑफ इंसिडेंस कौन सा है ये पूछा जा सकता है, एंगल ऑफ इमरजेंस कौन सा होता है ये पूछा जा सकता है, डेविएशन एंगल और प्रिज्म, एंगल ऑफ प्रिज्म क्या होते हैं ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये सारा इक्वेशन जो है ये आपको याद रखनी है, ठीक है। अब इसके बाद इस चैप्टर में आपको और क्या पढ़ना होगा, इसके बाद ये जो चैप्टर है इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन कैसे होता है, तो एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के एग्जांपल्स याद रखिए कि जो आपका ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स है या फिर एडवांस सनराइज और डिलेड सनसेट जो होता है ये किसकी वजह से होता है, एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से। अब भाई ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स कैसे होती है, हमारे से बहुत दूर है ये स्टार्स, क्लियर है। सो ये वैक्यूम है उसके बीच में, ठीक है। अब जो लाइट वहाँ से आती है वो हमारे एटमॉस्फेयर पर आएगी। एटमॉस्फेयर में बहुत सारी लेयर है, कुछ डेंस है, ठीक है, कुछ कम डेंस लेयर्स हैं। तो जब ये जो लाइट रे जो ऊपर से नीचे की तरफ आ रही हैं, दूसरे प्लैनेट से टकरा कर हमारे इधर आ रही हैं, तो क्या हो रहा है, अलग-अलग डेंसर मीडियम पे जाएगी। अब अलग-अलग मीडियम पे जाएगी तो क्या होगा कि अलग-अलग डेंसर मीडियम से होती हुई आएगी तो कभी-कभी वो बैंड हो जाएगी, कभी बैंड नहीं होगी, कभी नॉर्मल की तरफ बैंड हो जाएगी अपने, या कभी अवे फ्रॉम नॉर्मल हो जाएगी। तो मतलब लाइट कैसी आती है भाई, जिग जैग जिग जैग करती हुई आती है अपने पास, है ना। कैसे आती है लाइट, देखो लाइट ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स जो है वहाँ पर कोई लाइट, अ, तो नहीं है कि कोई भी लाइट को बंद या चालू कर रहा होगा, है ना। ऐसा तो नहीं होगा जैसे कि आप अपने घर में दिवालियों में या ईद पर सीरीज़ लगाते हो तो उससे क्या कोई ट्विंकलिंग आपको नज़र जैसे सीरीज़ में होती है जब जिप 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 होता है, ऐसा क्या स्टार्स के साथ होता है? नहीं। बेसिकली क्या होता है कि ये सब स-, सूरज का लिया करना करा हुआ काम है। लाइट रेज वहाँ जाती हैं, हमें तो पृथ्वी से दिखाई दे रही हैं। तो क्या, क्या हो रहा है कि जब अब देखिए क्या होता है कि रिफ्रैक्शन का मतलब क्या है कि लाइट रे का बैंड होना, तो मतलब कि एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन के रीजन अगर ये दोनों है तो कहीं ना कहीं लाइट रे जो है वो बैंड हो रही है। पहले अगर स्टार्स की बात करें तो वो कहीं वैक्यूम में प्रेजेंट है, अगर वहाँ से लाइट रे आएँगी तो क्या होगा, मतलब कि रिफ्लेक्शन के थ्रू अगर मान लीजिए कि लाइट रे जो है वो आपके एटमॉस्फेयर में पहुँचती है या आपका अर्थ है, ठीक है। तो एटमॉस्फेरिक कैसी होती है रे, जो हमारी लेयर्स हैं वो कुछ डेंस हैं कुछ रेयर हैं, तो डेंसर से रेयर मीडियम में जाने की वजह से क्या होगा कि जो आपकी लाइट रे है वो बैंड होती जाएगी, ठीक है। और साथ ही साथ कुछ डस्ट पार्टिकल्स, आपके एटमॉस्फेयर के पार्टिकल्स, ये सब इससे टकराएँगे तो क्या होता है कि जो लाइट रे जब आप अपनी आँखों से देखते हो ना, तो आँखें थोड़ी उल्टी बन गई है, ठीक है, तो जब ये लाइट रे इसको आप अपनी आँखों से देखते हो तो वो आपको कैसे दिखाई देती है, क्योंकि वो अपना पाथ को बार बार चेंज करती जा रही है, कभी इधर कभी उधर कभी इधर कभी उधर, ठीक है। तो इसके बेंडिंग की वजह से, लाइट रे के डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स में जाने की वजह से, रिफ्रैक्शन होने की वजह से, कभी उसका मॉइस्चर के कंटेंट के साथ रिफ्रैक्शन हो रहा है, तो इस वजह से आपको जो लाइट रे आपकी आँखों तक आती है वो कैसे दिखाई देती है कि वो चमक रही है या फिर ऊपर नीचे, क्योंकि स्टार्स जब भी आप बनाते हो तो आप स्टार्स को कैसे बनाते हो, आप कुछ इस तरह से बनाते हो, ठीक है, ऐसा ऐसा बनाते हो, ऐसे ट्विंकल करते हुए दिखता है आपको, कभी एक लाइट रे ज़्यादा दिखती है कभी कम दिखती है, तो ये just because of the रिफ्रैक्शन ये हो रहा है, ठीक है। अब बात की जाए आपके सनसेट एंड सनराइज की, तो अब सनसेट और सनराइज का रीजन तो आपको पता ही है, उसकी बात नहीं कर रहे हैं। एडवांस और डिलेड सनसेट और सनराइज की कहानी यहाँ पर है। तो एडवांस और डिलेड सनराइज जो है बेसिकली आपका रिफ्रैक्शन की वजह से होता है। मान लीजिए ये अर्थ है जिसके ये पॉइंट पर आपका श-, आ, जो देश है वो है, आपकी कंट्री जो है ये, ठीक है। तो डिलेड सनसेट और उसके सामने पे क्या होता है कि भाई आपका जो हॉरिजन है उससे नीचे जो है आपका सन प्रेजेंट होता है। अब हॉरिजन से जो लाइट आती है वो क्या होती है, एक लेयर से दूसरे लेयर में गई तो क्या होगा, डेंसर से रेयर मीडियम में जाएगी तो आप अवे फ्रॉम रेयर से डेंसर मीडियम, डेंसर से रेयर में जाएगी तो बेसिकली क्या होगा, अवे फ्रॉम नॉर्मल ये शिफ्ट होती जाती है। ये अवे फ्रॉम नॉर्मल हुई यहाँ पर पहुंची, ये अवे फ्रॉम नॉर्मल हुई यहाँ पर पहुंची। तो आपको क्या अपीयर होता है, आपको ये अपीयर होता है कि भाई ये जो आपका सन है, ठीक है, जब ये रोशनी आपकी आंखों तक पहुंचेगी, ठीक है, तो ये जो बिकॉज ऑफ द रिफ्रैक्शन ये डेविएट जैसे जैसे होती जाती है तो आपकी आंखों में ये क्या होगी कि पहले ही प्रेजेंट हो जाती है। तो हमारी आंखों को क्या महसूस होता है कि वहां से पूरा का पूरा एक लाइट रे आ रही है, पूरा का पूरा आग का गोला दिख रहा है, तो मतलब कि वो सन है। तो बेसिकली होता क्या है कि जो लाइट, अ, सन है वो थोड़ा देर में ऊपर की तरफ आता है और थोड़ा देर में नीचे की तरफ जाता है, लेकिन हमें कैसे दिखाई देता है, बिकॉज ऑफ रिफ्रैक्शन हमें ये लगता है कि ये जो सन है ये पहले ही डूब चुका है और पहले ही उग चुका है। मतलब हमारे लिए तो वो नॉर्मल कंडीशन है, बट एक्चुअल में क्या होता है कि जो सन है वो 15 मिनट्स बाद में राइज होता है और 15 मिनट्स बाद में सनसेट होता है। क्लियर है? तो just this is just because of the refraction of light. अब भाई ये जो पूरा चीज़ है atmospheric refraction, scattering, human eye का स्ट्रक्चर, ये जो पूरा कॉन्सेप्ट था ये आपको किस में पढ़ना था बच्चों, तो यही जो पूरा कॉन्सेप्ट था ये आपको इस पूरे Human Eye के चैप्टर में पढ़ना था। क्लियर है? अब इसमें कुछ पॉइंट्स तो हमने आपको माइंड मैप्स के थ्रू समझा दिए। क्लियर है? एक सेकेंड, ठीक है। अब इसमें जो कुछ पॉइंट्स थे बच्चों तो वो हमने आपको माइंड मैप्स के थ्रू तो समझा दिए हैं। अब और डिटेल में जानना चाहते हैं या सुपर क्विक रिवीजन देखना चाहते हैं तो इन सारी चीज़ों को आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। तो बच्चों इसमें से कुछ भी चीज़ को आप, आपको छोड़ना नहीं है। जो जो चीज़ें मैंने आपको अभी बताई हुई हैं ये सारी ही सारी चीज़ें पढ़नी है। एक बार फिर से बता देती हूँ कि पूरे mind map के थ्रू आपने क्या क्या समझा। तो human eye and the colourful world is divided into the five parts. The first one is the human eye, structure, defects of eye, dispersion of light, atmospheric refraction, scattering of light and refraction of light through the prism. अब Human Eye में आपको पूरा स्ट्रक्चर पढ़ लेना है अच्छी तरीके से। डिफेक्ट्स ऑफ आई में इन सारे करेक्शंस कैसे करते हैं और उसका एक छोटा सा रे डायग्राम आपको पढ़ना होता है। प्लस डिस्पर्जन ऑफ लाइट का मतलब क्या होता है यहाँ से समझ में आ रहा है, वाइट लाइट का सेवन कलर्स में टूटना। फिर प्रिज्म के बारे में इन डिटेल हमने यहाँ पर बताया हुआ है और साथ ही साथ रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट में एक्चुअल में क्या होता है, कौन कौन से एंगल्स को क्या कहा जाता है और कैसे हम उसको डिटरमाइन करते हैं, ये सारी चीज़ें पढ़नी है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट का एग्जाम्पल्स अगर आप पूछें तो ब्लू कलर और redishness of the sunset and sunrises.
ये थोड़ा सा मिक्स हो गया है, चलिए तो इसको थोड़ा सा मूव कर लेते हैं वापस से। तो बेसिकली बच्चों ये आपका पूरा डायग्राम है। आई होप आपको स्क्रीन पर बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, ऑल्दो मैंने आपको पूरा जूम करके बताया हुआ है कि आपको इसमें क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो this is a complete mind map of your chapter the human eye and the colourful world. इसी के आसपास सारा पूरा चैप्टर है बच्चों, इसी में ही आपको चीज़ें पढ़नी है। अगर बात की जाए इसके न्यूमेरिकल पार्ट की, तो आपने लेंस में आपका जो चैप्टर था लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, वो उसमें प्रैक्टिस की हुई है ना सारे फॉर्मुलेज की, बस उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आने हैं। क्लियर है? तो भाई हम मिलते हैं अब, कब मिलेंगे? तो हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आई होप आपकी जो एग्जाम की प्रिपरेशन है आप बहुत बेहतरीन कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये mind map तो हमने समझ लिया है। ऐसे ही सारे वीडियोस को देखने के लिए, एग्जाम रिलेटेड हो चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के रिलेटेड वीडियोस हो, सब्जेक्टिव वीडियोस हो, सारी चीज़ों को देखने के लिए क्या करना है, Step Up Academy को सब्सक्राइब करना है। तो सब्सक्राइब करिए, क्योंकि यहाँ पर आपको आपके हर सब्जेक्ट के हर चैप्टर के ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है। प्लस बहुत अच्छी बात तो यह है कि C U E T, NEET, CLAT, इन सब की ऑनलाइन प्रिपरेशन करवाई जाती है। ऑनलाइन ही नहीं, भोपाल जो हमारा सेंटर है वहाँ पर हम ऑफलाइन भी प्रेजेंट है। तो फिर देरी किस बात की, अभी सब्सक्राइब करिए और फॉलो करिए आज ही Step Up Academy को। और इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।